गुड मॉर्निंग क्लास फिफ्थ के सभी स्टूडेंट। आज हम लोग दूसरा पाठ यानी kalidas का पाठ पढ़ेंगे हम लोग। तो यहाँ पे सब लोग किताब खोल लीजिए। यहाँ पे जैसा कि दिया गया है आप देख रहे हैं, प्रस्तावना दिया गया है। प्रस्तावना से हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे <clears throat> इस प्रस्तुत पाठ में छात्र छात्राओं को बताया गया है कि कि दृढ़ निश्चय और लगन से काम करने पर असंभव दिखने वाले लक्ष्य को भी प्राप्त किया जा सकता है। इसका सबसे ज्वलंत उदाहरण है महाकवि kalidas। महाकवि kalidas को किस प्रकार से मूर्ख से विद्वान बने, इसी का उल्लेख इस अध्ययन में किया गया है। यहाँ पे बच्चों बताया गया है कि कोई भी असंभव कार्य जो दिखने वाला है, जो असंभव कार्य है, जिसे पूरा पूरा नहीं किया जा सकता है, उस असंभव कार्य को भी संभव करना, असंभव कार्य को भी संभव किया जा सकता है। इसका सबसे ज्वलंत जीता जागता उदाहरण है महाकवि kalidas। महाकवि kalidas किस प्रकार से मूर्ख से विद्वान बने, इसका अध्याय, इसका उल्लेख जो है इस अध्याय में आपको मिलेगा। महाकवि kalidas मूर्ख से विद्वान कैसे बने, इसका उदाहरण आपको मिलेगा। अब हम लोग कहानी पे आ जाते हैं। यहाँ पे जैसा कि दिया गया है, अब हम कहानी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोग मिलाते चलिए, पढ़ते चलिए, ध्यान से सुनते रहिए। यहाँ पे दिया गया है कि kalidas की गणना, kalidas की गणना संस्कृत भाषा के श्रेष्ठतम कवियों में की जाती है। उन्होंने केवल कविताएँ ही नहीं लिखी, अपितु तो कई काव्यों की रचना भी की है। अभिज्ञान शाकुंतलम उनका सबसे प्रसिद्ध काव्य है। इस काव्य का अनुवाद संसार की अनेक भाषाओं में हो चुका है। उनकी अन्य प्रसिद्ध रचनाएँ हैं मेघदूत, कुमार संभव। kalidas के विषय में एक कथा बहुत प्रचलित है, यह सत्य है अथवा असत्य, इसे बताना कठिन है। आज हम इस कथा की चर्चा यहाँ करेंगे। कहने का मतलब बताया जा रहा है कि kalidas जो विद्वान थे वो जो है उनकी गणना आज श्रेष्ठतम कवियों में की जाती है, बहुत श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। और उन्होंने जो है कई किताब लिखी, अभिज्ञान शाकुंतलम इसकी इनके जो है प्रसिद्ध काव्य हैं। इस काव्य का अनुवाद उन्होंने अनेक भाषाओं में किया, जैसे पाली भाषा है, hindi भाषा है, संस्कृत भाषा है, अब मतलब अनेक अनुवाद संसार के अनेक भाषाओं में हो चुका है। यानी जो भी वो रचनाएँ लिखे हैं अनेक भाषाओं में उनका अनुवाद हो चुका है। उनकी अन्य प्रसिद्ध रचनाएँ हैं मेघदूत। मेघदूत जो है उनकी प्रसिद्ध रचना है। कुमार संभव, ये सब जो है उनकी प्रसिद्ध रचना है। तो आगे बताया जा रहा है कि kalidas के विषय में यहाँ एक कथा बहुत प्रचलित है जो हम आप लोगों ने सुना है, तो वही कथा यहाँ पे चर्चा किया जा रहा है kalidas के विषय में। आइए हम लोग कहानी पढ़ते हैं kalidas के विषय में क्या चर्चा है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि राजकुमारी विद्योत्तमा रूपी लावण्य की जीती जागती प्रतिमा थी। अनुपम सुंदरी होने के साथ साथ वे बड़ी बुद्धिमान विद्वान भी थी। उनकी प्रतिज्ञा थी कि वे ऐसे युवक से विवाह करेंगे जो उन्हें अत्यधिक उन, उनसे अधिक विद्वान हो। कहने का मतलब भाव यह है, बताया यह जा रहा है कि राजकुमारी ये विद्योत्तमा है, जिनका नाम विद्योत्तमा बताया गया है। वह राजकुमारी जो थी वह अनुपम सुंदरी होने के साथ साथ वह बड़ी विद्वान भी थी। वह बहुत बुद्धिमान और विद्वान थी और उसने एक प्रतिज्ञा कर ली थी कि वह एक ऐसे युवक से विवाह करेगी जो उनसे अधिक विद्वान हो। राजकुमारी ने यह प्रतिज्ञा की थी कि मैं उसी से विवाह करूँगी जो जो है मुझसे अधिक विद्वान हो, उसी से मैं विवाह करूँगी। राजकुमारी से विवाह करने की अभिलाषा में दूर दूर के अनेक राजकुमार योग्य व्यक्ति तथा पंडित आए, परंतु इनमें से कोई भी राजकुमारी की योग्यता के सामने टिक न सका। कहने का मतलब राजकुमारी से विवाह करने के लिए बहुत दूर दूर के राजकुमार आए, योग्य व्यक्ति आए जो वो बहुत विद्वान थे और उसके साथ साथ पंडित भी आए, परंतु इनमें से कोई राजकुमारी की योग्यता के सामने कोई टिक नहीं सका। कहने का मतलब बहुत बहुत विद्वान लोग आए, लेकिन राजकुमारी के आगे किसी की विद्वता काम न चली, यानी उसके सामने कोई टिक नहीं सका। वो इतनी विद्वान थी, इतनी बुद्धिमान थी। सभी लोग राजकुमारी के शास्त्रार्थ में पराजित हो गए, यानी कि राजकुमारी जो भी शास्त्र की बात करती थी और सभी लोग पंडित विद्वान सब लोग पराजित हार जाते थे उससे। इस प्रकार राजकुमारी की विद्वता की धाक तो जम गई, परंतु कई लोग उस उससे ईर्ष्या करने लगे। कहने का मतलब राजकुमारी की धाक जम गई, उसकी विद्वता के आगे किसी की नहीं चलती थी। और इसी प्रकार से जो है कई विद्वान जो है जब उससे हार जाते थे तो उनसे धीरे धीरे ईर्ष्या, उस राजकुमारी से ईर्ष्या करने लगे, जलने लगे। तो क्या हुआ, पराजित हुए राजकुमारों और पंडितों ने राजकुमारी से बदला लेने का एक उपाय सोचा। जो पराजित हो गए थे विद्वान, राजकुमारी से बदला लेने के लिए एक उपाय सोचे। क्या उपाय सोचे? हम्म, उन्होंने निश्चय किया कि राजकुमारी का विवाह किसी ऐसे व्यक्ति से करा दिया जाए जो बिल्कुल मूर्ख हो। ऐसा सोचकर वे लोग मूर्ख की खोज में निकल पड़े। अब वो लोग सोच रहे हैं कि राजकुमारी का विवाह ऐसे व्यक्ति से कराइए कि जो बिल्कुल मूर्ख हो, और उसी मूर्ख को, मूर्ख की खोज में निकल पड़े। सौभाग्य से उन्हें सौभाग्य से उन्हें अधिक दिन तक मूर्ख की खोज में नहीं करनी पड़ी। कहने का मतलब सौभाग्य भाग की बात है कि अधिक देर तक उन्हें मूर्खों की खोज नहीं करनी पड़ी। एक दिन उन्होंने देखा कि एक व्यक्ति वृक्ष पर बैठा उसी डाल को काट रहा था। एक दिन वह खोजते खोजते गए, एक जंगल में जो है एक व्यक्ति जो है पेड़ पे बैठा है और जिस पेड़ की डाल पे बैठा है उसी डाल को काट रहा है जिस पर वह बैठा था। ऐसे व्यक्ति को देखकर उनकी प्रसन्नता का ठिकाना न रहा। वे समझ गए कि इससे बड़ा मूर्ख संसार में कोई हो ही नहीं सकता। पूछने पर उस व्यक्ति ने अपना नाम kalidas बताया। कहने का मतलब यह है कि वह मूर्ख व्यक्ति कौन था? महाकवि kalidas ही थे। जिस पेड़ की डाल पे बैठे थे उसी पेड़ की डाल को काट रहे थे। तो उन लोगों ने जब देखा तो सोचे कि सबसे बड़ा मूर्ख तो यही है, जिस पे बैठा है वही पेड़ काट रहा है, वही डाल काट रहा है। तब उसके बाद क्या हुआ? एक पंडित ने पूछा, भाई kalidas, क्या तुम राजकुमारी विद्योत्तमा के साथ विवाह करोगे? तो एक पंडित ने पूछा कि kalidas, तुम ये बताओ कि तुम राजकुमारी विद्योत्तमा के साथ विवाह करोगे? राजकुमारी विद्योत्तमा के साथ? kalidas ने प्रसन्न होकर कहा, अवश्य करूँगा। तो kalidas खुश खुश होकर बोले कि हाँ हाँ, मैं राजकुमारी विद्योत्तमा के साथ अवश्य विवाह करूँगा। हाँ, इसके बाद मुझे पेड़ काटने उस इसके बाद मुझे पेड़ नहीं काटने पड़ेंगे। अब kalidas कह रहे हैं कि जब मैं विवाह कर लूँगा तो मुझे पेड़ नहीं काटने पड़ेंगे। दिन भर महल में घूमूँगा, अच्छा अच्छा भोजन करूँगा, अच्छे वस्त्र पहनूँगा, किंतु क्या यह संभव है? कहा वह राजकुमारी वह राजकुमारी मैं अशिक्षित गाँव का गंवार हूँ। तब kalidas कहने लगे कि हाँ हाँ, मैं शादी करूँगा और मैं शादी कर लूँगा तो मुझे अच्छे अच्छे खाना मिलेंगे, अच्छे अच्छे वस्त्र पहनने को मिलेंगे, मुझे पेड़ नहीं काटने पड़ेंगे और मैं अच्छा खासा महल में घूम घूमूँगा। तो इस पर राजकुमारी फिर आगे kalidas कह रहे हैं कि कहाँ वह राजकुमारी और मैं अशिक्षित गाँव का गंवार हूँ, क्या मुझसे राजकुमारी शादी करेगी? तो पंडित बोला, इसकी चिंता तुम मत करो, हम तुम्हारा विवाह उन, उसकी उनके साथ अवश्य कराएँगे, तुम केवल यह क, यह करते जाओ जो हम कहेंगे। तो पंडित ने बताया कि तुम इसकी चिंता मत करो, हम लोग तुम्हारा विवाह राजकुमारी के साथ कराएँगे। हाँ, एक काम ये करना कि जो मैं हम लोग तुमको बोलेंगे वही तुमको करना है, जैसे बताएँगे वैसे तुमको करना है, फिर देखो क्या होता है। अब बोलो, क्या तुम्हें हमारा प्रस्ताव स्वीकार है? तो kalidas से बोलते हैं कि क्या तुम्हारा हमारा यह प्रस्ताव स्वीकार है कि नहीं है? तो kalidas कहते हैं कि शत प्रतिशत स्वीकार है महाराज, kalidas ने प्रसन्न होकर कहा। इसके आगे की कहानी अगला पैराग्राफ कल हम आपको सुनाएँगे। इतनी कहानी आप लोग पढ़ लीजिए, आगे कल हम आपको बताएँगे। Okay, thank.